हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने POCO X5 Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन का storage आप कैसे बढ़ा सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, आप अपने मोबाइल फ़ोन के storage को आप तीन तरीकों से बढ़ा सकते हैं। पहला तरीका ये होता है, आप अपने मोबाइल फ़ोन में किसी भी मेमोरी कार्ड का यूज़ कर सकते हैं जिससे आपके फ़ोन का storage बढ़ जाता है। और दूसरा तरीका ये होता है कि आप अपने मोबाइल फ़ोन में किसी भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन का यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि प्ले स्टोर में काफ़ी सारे clouds app, storage app available होते हैं। और तीसरा तरीका ये होता है कि आप अपने मोबाइल फ़ोन से फालतू का डेटा हटा देंगे तो इससे आपके फ़ोन का storage बढ़ जाएगा। तो आज के इस वीडियो में बताने वाला हूं कि कैसे आप तीसरे तरीके के जरिए यानी कि फ़ोन से फालतू का डेटा हटा के फ़ोन का storage कैसे बढ़ा पाएंगे। तो चलिए पहले तो वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहला प्रोसेस आपको ये करना है कि आपके मोबाइल फ़ोन में काफ़ी सारे ऐसे ऐप्स होते हैं जिनके अंदर आपको ना बैकअप सेटिंग मिल जाएगी, ठीक है। तो जिस जिस ऐप के अंदर आपको बैकअप सेटिंग मिल जाती है उन सभी ऐप्स में से बैकअप सेटिंग को बंद करना है। यहाँ पर मैं आपको समझाने के लिए एग्जाम्पल के लिए मैं अपने फ़ोन की गैलरी को ओपन करता हूँ। राइट साइड के टॉप पर देखिए प्रोफाइल पिक्चर है, इसे आपको टैप करना है। आपका ये वाला पेज आएगा। इस पेज में देखिए बैकअप की सेटिंग है, तो ये बैकअप इस ऑफ लिखा हुआ है क्योंकि मैंने इस ऐप की बैकअप सेटिंग को यहाँ पे पहले से बंद कर रखा है। अगर आपकी बैकअप सेटिंग यहाँ पे चालू रहती है ना तो इसके ठीक नीचे यहाँ पे ऑफ का बटन होगा, ऑफ पे टैप करके इस बैकअप सेटिंग को आपको बंद कर देना है। इसी तरीके से आपको और भी जिस जिस ऐप के अंदर बैकअप सेटिंग मिल जाती है उन सभी में से बैकअप सेटिंग को बंद करना है। ये तो होगी आपके ऐप्स की बैकअप सेटिंग के बाद। अब आपको अपने मोबाइल फोन की बैकअप सेटिंग को बंद करना है। इसके लिए आपको अपने मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको नीचे आना है, यहाँ पर आपको ये एडिशनल सेटिंग पे टैप करना है। इसके अंदर आपको ये बैकअप एंड रिस्टोर की सेटिंग मिलती है। अगर ये सेटिंग भी आपकी चालू है तो इसे भी आपको बंद करके रखना है। देखिए मैं ऐप्स के और मोबाइल फोन की बैकअप सेटिंग इसलिए बंद करवा रहा हूँ क्योंकि अगर ये बैकअप सेटिंग चालू रहती है तो इससे हमारे फोन का इंटरनल स्टोरेज जल्दी जल्दी फुल हो जाता है। तो इसलिए आपको इन बैकअप सेटिंग को बंद रखना है जिससे आपके फोन का storage बढ़ जाएगा, ठीक है। अब देखिए अगला काम ये करना है कि आपके मोबाइल फोन में जितने भी फालतू के ऐप्स हैं, यानी कि जिन ऐप्स को अपने आप अपने फोन में इस्तेमाल नहीं करते उन सभी फालतू के ऐप्स को अनइंस्टॉल करना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए जब कभी भी आप अपने फ़ोन में किसी भी ऐप को इंस्टॉल करते हैं ना तो वो जो ऐप होता है इंस्टॉल होने के बाद आपके मोबाइल फ़ोन का इंटरनल स्टोरेज कवर करता है। तो इसलिए आपको अपने मोबाइल फ़ोन से फालतू के ऐप्स को हटा देना है जिससे आपके फ़ोन का storage बढ़ जाएगा। अगला काम ये करना है, मोबाइल फ़ोन की गैलरी को ओपन करना है। फ़ोन की गैलरी के अंदर आपकी जितनी भी फालतू की फोटो वीडियो आपने रख रखी है, सारी की सारी फालतू की फोटो वीडियो आपको परमानेंट डिलीट करनी है जिससे आपके फ़ोन का storage बढ़ जाएगा, ठीक है। अब देखिए अगला काम ये करना है, मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी काम नहीं करते तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अन्यथा नहीं करना है, ठीक है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। सबसे ऊपर आपको सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पर सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे ना फैक्ट्री रीसेट का एक ऑप्शन शो हो जाएगा, फैक्ट्री रीसेट पे टैप करना है, ठीक है। आपको जो है फैक्ट्री रीसेट के इस पेज में सबसे नीचे की साइड आपको इसे इरेज ऑल डेटा पे टैप करना है। इससे आपका मोबाइल फोन रीसेट हो जाएगा और आपके फोन का storage बढ़ जाएगा। लेकिन आपको फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे मोबाइल फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम पहले करना है, उसके बाद फोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आप यूज करेंगे तो इससे आपके फोन का storage बढ़ जाएगा, ठीक है।